अब भारत रतना बढ़िया न उसका यह पढ़ाऊंगा भारत रतना बढ़िया और खेलो इंडिया जो एडीशन वा था अभी वह नेक्ट ट्लास न वह पढ़ाऊंगा आज मैं तुम लोगों टॉपिक पढ़ाने वाला हूं वह ग्रेंड स्लेम ग्रेंड श्लेम बहुत इंप आता है विश्ळा लाश्ट क्लास में यह ग्रेंड श्लेम जो है यह कौनसा स्पोर्ट है एन्यवन इन घ्लास है वह बढ़ियू यह जैसे अपने क्रिक्ट में वर्ल्ड कप होता है एक टाइटल वड़कप ट्रॉफी है ना उसी तरीकिसे ग्रेंड शंब क्टाइटल एक ट हर साल होता है और तुमारे इस पोर्ट करेंट अफैर के लिए सबसे जाधा इंपोर्टेंट टॉपिक है ग्रेंड स्लैम से गेरेंटीड है 100% कि आपके एक्जाम में आपको एक या दो कुश्चंस 100% मिलेंगे ही मिलेंगे आप जो भी एक्जाम दो बैंक का दो एससी का दो ए कि चुम यह जान ग», क्यांसा स्पोर्ट है ? तैनिस का है ? दूसरी चीज Gagland Slam हर साल fix होता है क्या होता है ? किस तरीके से ग्रैंड स्लैम के प्रकार के होते हैं जैसे तुमने देखा होगा जब टैनिस का गेम कभी देखा है टीवी पर है ना देखा होगा दो लोग खेल रहे हैं एक उदर और एक इदर इसको बोलते हैं सिंगल क्या बोलते हैं सिंगल तो सिंगल ग्रैंड स्लैम grand slam title यानि कि दो लोग खेलेंगे अब single में भी दो category एक men's single एक women single understood the point दूसरा title होता है double single के बाद क्या होता है double अब double में भी do category मैंस double कि और होता है मिक्स एक होता है एक मैन अक्वोमेन होंगे इस सब्सक्राइब एक मैन एक मैन एक मैन एक वॉमेन एक मैन आरे ऑने वो कुछ हो यार तlotि दूमारे दिमाग मेरे 음िलाण भूष्य हर दो मिक्स डबल अब इसको हमलोग विसतार में पढ़ेंगे समझने कि करेंगे चीजे कुछ कुछ काम को याद करने की चेश्टा करनी है स्चारवी हुए लेकिन करना बहुत जरूरी है है de और सारे पीडियेव को रिवाइस करना बहुत ज़्यादा जरूरी है बजट जो मैंने आपको पढ़ाया था वो मैंने टेलिग्राम के ऑफिशल चैनल पे स्टरी एक्सपस के वह अपलोड कर दिया है तो वहाँ पर जाके आप डाउनलोड कर सकते हो ठीक है चलो आगे बढ़त होगा वह होगा ऑस्ट्रेलिया कहां पर होगा सबसे पहले कहां पर होगा ऑस्ट्रेलिया कब होगा जैनवरी में कब होगा जैनवरी में हर साल ऐसा नहीं है कि पहले फ्रेंच होगा फिर ऑस्ट्रेलिया या अपनी मर्जी से होगा ऐसा नहीं होता है ग्रेंड स्लैम टैटल ह यानि कि UK London कहां पर होता है लंडन में होता है यह अंडर शुर्द पॉइंट और लाश्ट वाला कहां पर होता है यूएस ओपें में होता है तो 123 और तो सारी चीज़े अपने को रिवाइस करना है बीना देखें अपने एक बार रिवाइस करते हैं सारी चीज़ों को बोलो पहला वाला कहां और बहना होता है यूई से हरसा रहता है स्टेलिया में दूसरा था से बीच में और विंबलं रिंपले को अगस्ते से सब्भूबर होता है जब नवरातरी के समय आती है सप्टेमबर अक्टोबर में नवरातरी आती हो समय जाता है अंडर शुर्ट तो पूरे साल यह होता है तो तुम्हें यह देखके पता तो चल गया होगा कि 2014 में 15-28 जनवरी जा चुका है यानि कि यह वाला ओपें ऑस्ट्रेलियन ओपें वो चुका है अब इसके बाद कौन सा होगा में जून में हम देखेंगे और वेंबल्डन कब देखेंगे और युएस ओपेंड कब देखेंगे और सप्टेंबर यानि यह हमारा फ्यूचर है यह अभी तक हुआ नहीं है तो सर कैसे पढ़ाएंगे आप फूचर थोड़ी देख लिए मैं नहीं पढ़ा पाऊंगा मैं तुम्हें ऑस्ट्रेलिया ओ आपका कोर्स डूरेशन 6 महीने का है तो उस दौरान अगर आता है यह उपेंस तो तो मैं पढ़ाई दूंगा तुम्हें नहीं तो मैं टेलिग्राम चैनल पर अपलोड कर दूंगा पीडिएफ तुम वहां से देख लेना लेकिन तुम्हारा कॉंसेप्ट क्लियर रहेगा त सिर्फ तुम्हें क्या जानना है कौन जीता बाकी सारी डेटा मैं तुमको आज पढ़ा दूंगा अंटर शूट तो चलो पहला क्या है ऑस्ट्रेलिया ओपन कब होता है एक बार थोड़ा सा थोड़ा सा मंत याद करना पहला क्या है जनवरी परवरी मार्च अप्रेल मैं या गार। माइब के बाद प्लास वन कर दो अगस्ट मनें प्लस फॉर प्लस वन ऊक्रों वापिस से सिच को अपने रिवाइस करते हैं बार बार रिवाइस क्यों करता हूं मैं ताकि मैं चाहता हूं क्लास में सब चीज्य तो को आ धूर्ス ऑस्ट्रेलिया दूसरा का होता है प् यह कब होगा और यह कब होगा अगस से सेप्टेंबर याद हो गया सारी चीज़ा याद हो गई अब परिक्षा में अगर आए ईक बात द्यान रखो यह इस से कोश्चंज बहुत ज्यादा आते हैं और दूसरी बात यह है कि जितने भी अभी मैंने आपको बताया उस्ट्रेलिया का बताया फ्रांस का बताया लंडन का बताया युसिए का बताया यह पहला बात थो फिक्स रहता है और दूसरा इनके कोट अगर तुमने कभी देखा होगा तो तुमने इमैजिन कर पा रहे होगे कि कहीं पर ग्रास देखा था और कहीं पर लाल मिट्टी देखी थी और कहीं कहीं हमने ब्लू कलर का ऐसा कार्पेट टाइप का कुछ देखा था रबड है ना तो यह फिक्स रहते हैं हर एक ओपेन का अपना अपना फिक्स कोट है अब वो फिक्स कोट कहां कौन सा है वो चीज हम जानेंगे चलो देखो कि क्या इसलिए पूर मेजर टैंष इवेंट कोट का फहले एक चार्ट कोटा में शॉक्व होता है ऑस्ट्रेलिया ओपन्स प्लेट उन्द हार्ड होता है इस पर होता है अपने अपने हार क्ले कोट सर यह क्ले क्या है मिट्टी वो जो लाल मिट्टी के मैं बात कर रहा था वो लाल मिट्टी के ऊपर यह वाला फ्रेंच ओपन होता है तो पहले क्या आया हाड उसके बाद क्या आया अब लंडन वाला ग्रास कोट पर होता हरा किस पर होता है किस पर होता है ग्रास पर ह पहले क्या था हाड फिर क्या था फिर क्या और लाश्ट का मतलब सुमंझने हागा ग्रास्ट पर का मतलब इंच ज exist गया दूसरा युस होपन और यह ऑस्ट्रिलियन ऑंपन यह जोनों हाड छो है स्टार्ट भी हाड से होगा और अन्त भी यह हाड पीछ कौन सा है यह वह रबड वाला पीच्छ हे इत्तव कलर का जो पीछ होता है रबड का शोता है उसके उपर यह काफी हाड होता है ठीक होता है अन्डश wir सबसे पहला क्या था रिटा आज प्लेकर नंबड़ी तूप क्या था चाहिए ba फ्रेंच नंबर थ्री क्या था लंडन नंबर फॉर क्या है वेरी गुड अब मुझे इसका महीना बताओ आस्ट्रेलिया का जैन्वरी मैं टू जून जुलाइटू सिर्फ जुलाई था फिर लाश्ट रहला ऑगस्ट टू सेप्टमबर देखो कितने याद हो गया तुम्हें बार बार रिवाइस करने से दिमाग में चीज़े क्या होती है छब जाती है ठीक है अच्छा अब मेरे को बताओ इसका पिच्छ यानिकी कोट बोलो पहला और आखरी अच्छा फ्रेंच वाला कॉंसा है और लंडन वाला कॉंसा है क्रीन ग्रास कि इसलिए याद होगे जारी चीजे कुछ टफ लगा तुम्हें बार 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 इस चीज को रिवाइस करने से हमारे दिमाग में यह चीज़े बैड जाएगी अब आगे बढ़ते हैं देखो मैंन प्रेंट वाला मैं उसके बात फ्रेंच को दूसरा नाम क्या बताया था मैंने रुनाली गारोग्स क्या बताया था हां तो इच फाइप event are played in this each tournament देखो जैसे क्या-क्या tournament यह किस प्रकार के होते हैं जैसे men मताया था मैंने men single woman men women और यह मैंने आपको starting में बताया था अंडर फ्रकार के event होते कोई पुछेगा किते प्रकार के event होते हैं तो 5 प्रकार के event होते हैं अब दो हजार 24 में जो Australia open अपना हुआ सबसे पहला जनवरी जा चुका है 15 से 28 जनवरी तक ये open चला है तो इसके title winner कौन हुए इसका title winner इस बार जो Australia में हुआ 2024 का Australian open इसका नाम है Janik Sinner क्या नाम है तर क्या ये नाम याद रखना जरूरी है हाँ जी बहुत ज़्यादा जरूरी है कौन है ये जैनिक सिनर ये है कहां के ये भी जानना जरूरी है question परिच्छा में ये भी पूछ देगा recently Janik Sinner won the Australian open 2024 he is from which country answer will be Italy और ये किसके अगेंस्ट के लिए ये भी आपको पूछेगा गावा Answer will be Daniel Madov डैनील मेडव कहां के है ये जो नाक में दम कर रखे हैं ये ये हैं डैनियल मेडव आप है और ये है जैनिक सेनर का ये life का पहला टाइटल है यह सिर्फ एकैस साल के उमर के बच्चे हैailable और इन्हों ने अपनी जीवन का पहला टाइटल फॉर्स्ट इटालियन फॉर्स इस यह है जिसने यह वहला टाइटल जीता अजयten ply इनका अपना पहला टाइटल जीता है और इटली से यह सबसे कम उम्र के बच्चे जो है पहली बार कोई टाइटल जीता यह यंगेस्ट प्लियर है जिसने जीता इसका नाम क्या है जैनिक सिनर ही इस फ्रॉम इटाली और किसके जीता डैनियल मैडव यह प्लीज दोनों नाम आपको याद रखना पड़ेगा इस इट क्लियर एवरिवन भली यहां पर कहीं पर टैट्टू कर वालो क्योंकि एक्जाम में कुशन आने वाला है क्या क्या है बोलो जैनिक सिनर और डैनिय इस बात करें तो वोमें सिंगल ग्रेंड स्लैम टाइटल वीनर इस बार की कौन थी बेलरूस वरसेच चाइना और जीता कौन बेलरूस इसका नाम क्या है अरियाना सबलैंका ठीक है और किसके अगेजी जीती जहांग कुइन्वें जीती यह हैं क्यों और यह सबलैंका अंडर शूर्ट दो पॉइंट इस इट क्लियर तो वोमें सिंगल में कौन जीता और श्ट्रिलियन ओपन में अभी रिसेंट्ली आरियाना यहां पे तो अस्ट्रेलियन ओपन किसे जिता जैनिक सीनार और डैनियल मेडव बोड़ ऑस्ट्रेलियन ओपन कौन जिता जैनिक अंधर मैडव तैड чеटि याद रखो एजयपयलिप् स्ट टेफ ही चैनिक और मैडव दी मने मैडव ठीक है याद रखो के जैपुर डवलपमेंट कि अब बोल बोल नाम बोल पस तुम्हें तो इस पहलिंग याद नहीं रखनी है ना तुम्हें वहां जाके वाई वाई एक्जाम थोड़ी देना है तुम्हें तो महां जाके आप्शन में टिक करना है जैसे दिखेगा जे फॉर जैनिक जैपुर मेट्रो डवलपमेंट जाओ जै माता दी याद रख लो बहुत अच्छा ट्रिक दिया इसने मेन टाइटल कौन जी था जै माता दी जैनिक और मेडव इसी तरीक से कुछ अपनी ट्रिक बना लिया करो ताकि तुम्हें याद रहे ठीक है जैसे ऑस्ट्रेलियन ओपन में कौन जीती एर क्वालिटी एक्यू कौन जीती एक्यू बस क्यू से क्विन और एस से सब्लेंका या अरिया नका ठीक है जो भी नाम इसका याद कर लेना इस इट क्लियर एवरिवन तो यह दोनों चीज़े याद हो गई चलो अब आगे बढ़ता है कि ऑस्ट्रेलियन ओपेन पहले होता है फिर कौन सा होता है फिर फिर हाड है हाड क्ले मनें इस बार इन्हों ने किस पर खेला हाड पर खेला होगा 100% जैनिक और वोमेन में कौन जीती सब्लेंका फ्रम बेलरोस याद हो गया इजिट क्लियर एवरिवन वेरी गुड आगे बढ़ते चलो अभी वापस से एक बार तो यह लिखा हुआ है और फ्रेंच ऑपेन कव होता है रोस नौन एज रोनलेल्ड-गारोस यह एंच्छ यह परीच्छा में आता है विच अफ उल्विंग ओपन is also known as Ronald Garros answer will be French open is it clear every French open का दूसरा नाम क्या है विंबल्डन is the most prestigious and oldest ये भी question पूसते हैं परिक्षा में सबसे पुराना सबसे oldest tennis का tournament कहा होता था answer will be Wimbledon Wimbledon is the most prestigious and oldest tennis tournament in the सबसे oldest कौन सा है Wimbledon understood अपने आगे बताओ पहला कोशन आपके स्क्रीन के सामने है कोशन बताओ which is the sequence of the four grand slam tennis tournament कौन सा करेक्ट अंसर पहले कौन सा होता है दूसरा कौन सा होता है तीसरा चौता कौन सा होता है बताओ सबसे पहले क्या होता पताओ ऑस्ट्रेलिया तुम्हें याद है फिर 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 तो इजी हो गया तुमारे लिए इस प्रकार के कोश्चन आपके परिच्छा में आते हैं अंडर शूर्ट पॉइंट इन विच ग्रेंड स्लैम टूनामें वाइड ड्रेस इस कंपल्सर यह नहीं पता होगा थोड़ा इमेजीन करो थोड़ा अगर देखा होगा ना ग्रास वाले में करेक्ट थोड़ा भी अगर दुन्दला याद है ना अंसर विल भी लंडन अरे इंग्लेंड वाले जो भी स्पोर्ट के लिए वाइट कपडा पाइन कहीं खेलते हैं टेस्ट मेंच जिससे स्टार्ट हुआ इंग्लेंड से स्टार्ट वा अंटर्शूर्ट नेक्स्ट ग्रेंड स्लैम इस यूज इन वीच आफ था फॉल्विंग गेम किसमें होता है बैडमिंटन में रसलिंग में क्रिकेट में नो अंसर विल भी टैनिस ओनली हो मैनी ग्रेंड स्लैम टैनिस टूर्णमेंट रहल्ट एवरी यर हर साल कित्ते होते हैं ओल्ड होते है अस्ट्रेलिया फ्रेंच्वेंबल्डन एन फ्रेंड विच ग्रेंड स्रेंड टूर्णमेंट इस प्लेड on the grass grass के ऊपर कॉंस आता है answer विल भी वेंबल दन यूएस का कॉंसा होता है हाड ऑस्ट्रेलिया का फ्रेंच का वेरी गुड तरी चीजी याद हो रही है वो इस द फर्स्ट इंडियन तो विन दे ग्रेंड स्लम टाइटल इंपोर्टन कोश्चिन पहला भारतियर कौन है जिसने पहली बार ग्रेंड स्लम ट यह पहला तोड़ी है अंसर विल भी लिएंडर अंसर विल भी रमेश महेश भूपती इस फर्स्ट इंडियन टू विन दे ग्रेंड स्लम टाइटल लियर अब याद रखोगे ऐसी मैं हरकते क्यों करता हूं करके फिट ताकि तुम्हें याद हो जाए ठीक है महेश भूपती यह किस कंट्री से है अधा गुचा चीशी चुचुचुचुचुचुचु जापानीच में गाली देदी में अधाट है नहीं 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 सर्भिया अर्बियन प्लेयर रहीयर विच ग्रैंड स्लायम है दा है इस प्राइज मनी सबसे आधा पैसा कि समय मिलता है एनी वन इस तक बैरे गूड विंबल टन इस दर अरव से पैसा वाला को ने यार वर्ल्ड में यूस ए अन्सर विल भी यूसे अन्सर इस यूसे अभियाद रख इस ने टाइटल जीता गरेंड शलेम का कि क्या नाम है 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 किनो को लग रहा है यह बी-सी-डी में से किन को लग रहा है यह होगा मार्गरेट कोट क्यों एक इन को लिए सर बी किन को किन को लग रहा है ता पांच लोगो लग रहा गूड इस टेफी ग्रेफ किसको लग रहा है वेरी गूड तो इसे को कि Maureen Canoli Brinker किसको लग रहा है और अन्यवन वेरी गूड यही लगा जीतेगा स्टेफी अंसर मार गेरेटा मारतीन हिंज इस दा करेक्ट अंसर इस दा फर्स्ट फीमेल वू वॉन सुनो सुनो सी इस दा फर्स्ट फीमेल प्लेयर हूँ वॉन दे यंगेस्ट ग्रेंड स्लैम टाइटल अब याद रखना यह कुस्सन सों बार एक्जाम में पूछा गया है कि निस साल की होगी लड़कों में कौन जीता लड़कों में एक जापान का है जापान का एक लड़का है मैं बताते तो हूं जापान का लड़का है उसका नाम मेरे को अभी याद नहीं आ रहा है करो गूगल करो देकिन जापान का है देख मेरी मेमोरी कितनी तेज इस बच् मैं फिर भी उसका अब जापानी लोग के या नाम याद नहीं रहते हैं लेकिन जापान का है देखो तो गूगल कर लो जापान का ही निकलेगा कि अरे को ऐसे लिगो हूँ इस दा यंगेश्ट मेल ग्रैंड स्लैम विनर टाइटल कि अंसर इस अरे यार तुम्लों नेट ने चलता यंगेश्ट मेल तुविन ग्रैंड स्लैम टाइटल नहीं यार आहां कुछ असा नाम बताया नहीं हां देखो यंगेश्ट मैंड वें ग्रैंड लैंड टाइटल जापान का टोकी टो टोकी तो कीEM में और को भी लागा है नहीं तुम्हारा गलत्रह में तोकी टो टोकी टोड़ा तुम्हारा सहत्राएच हो कि तोड़ा है तोडरा कम टिखार तो प्लेयर ग्रित आपानिस प्लेयर जो यंगेश्ट है में और मार्टिना हिंजिस क्या है फी मेल में फू वान्द ग्रेंड स्लैम टाइटल यंगेस्ट अंडर सूट दो पैंट एवरीवन तो देखा मतलब मेरा यह चैप्टर पुरा इदम पढ़ा हुआ कही सालों से मैं पढ़ाते आ रहा हूं इसलिए कि ऐसे नहीं पूछेगा तब बोलेगा एन बी बीन सी वैसा वाल आप्शन उसको देना पड़ेगा लिकास मेल में वह है टोकीडो और यह फीमेल में अंडर शूट तो है क्या इसमें तोकीडो ओड़ा का नाम है क्या नहीं तो माटिना हिंजिस अगर मिल रहा तो उसको टिक मारके आगे बंढ़ना उतना क्यों को संके पीछे पढ़ा है यह वह अंसर wooden है टिक्री तो मैना इसलिए तो मैने तुम्हें बताया कि मेल वाला कौन है याद का कोई यह अब जापाने के नाम याद नहीं रहते जापानी यह ए सब के नाम ऐसे लंग्ली फटलिव ट्पानों याद नहीं रते ह। एंटर इत部分 तो हमनेम सीको बीसके सॉल्फ किये और हमने इसका लेकिन एक बात इसमें मैं तुम्हें बोलना चाहूंगा मेरी बात ध्यान से सुनना सारे बच्चे सुनो यह लिष्ट अभी पूरी complete नहीं है यह सिर्फ अभी और उस्ट्रेलियन ओपन हुआ है इसलिए मैं तुम्हें आस्ट्रेलियन ओपन का बता दिया ठीक है बट जैसे फ्रेंच उम्पन जब होगा विंबल्डन ओपन जब होगा और रूएस ओपन जब होगा तो मैं इसक हाली वीनर और किसके अगेंस टोलो जीते डैट सॉल अंडर इसके अलावा तुम्हें इसमें कुछ नहीं पढ़ना है अब तुम्हें थियोरी मैं पुरी पढ़ा चुका हूं नेस्ट क्लास में मैं तुम लोगों को यूथ वाला गेम पढ़ाऊंगा यूथ वाला कौन सा गेम खेलो इंडिया यूथ गेम के बार में कुछ बात करते हैं जैसे का मैंस डबल और मैंस वहन अभी तक हुआ नहीं तो इसमें पढ़ना भी नहीं तुम्हें सिंगल पढ़के जाना परिक्षा में मैक्सिम सिंगल सी पूछेगा तो गाइसी में हुआ है बड़ तुम्हें प्चली बार में थोड़ा सा बात करते हैं मेरे को बताओ कि खेलो इंडिया यूद्य जो पिछली बार मैंने तूंको पढ़ाया था थोड़ी दिन पर लहीं पढ़ाया था वह कौन सा एडिशन था वारिफ्ट एडिशन हो गया तेरा तो वलक पड़ा था अभी जो होगा व तो इतना थोड़ी बहुत बात तुम्हें पता है अब इसके बारे में तुम्हें सारी चीज़े क्या पढ़ाऊंगा जो इसमें पढ़ाया था सेम टो सेम कि इसका मैस्कॉर्ट कौन है ठीक है कौन सा नया स्पोर्ट इंट्रोड्यूस हुआ जैसे पिछली बार कौन सा हुआ था फैंसिंग और वाटर स्पोर्ट है ना और इसके एंबेजडर कौन है टैटल स्पोंसर कौन है यह सारी चीज़े मैं तुम्हें नेश्ट क्लास में पढ़ाऊंगा तो इस पोर्ट का लगबग हमारा खत तो एकनोमिस चालू करूंगा दिरेखनों खतम करने दो क्योंकि एकनोमिस बहुत छोटा है जल्दी खतम हो जाएगा अंटर शूर्ट तो पईंट उसके बाद हम थोड़ा सा बैंकिंग एवनेस थोड़ा सा पढ़ेंगे ठीक है उस एकनोमिस का ही पार्ट होगा बैंकिंग सब्सक्राइब क्लियर तो थोड़ा सा पढ़ लेंगे ठीक है चलो गेट लॉस्ट काल के छूटी